पच्चीस एमपीयां हैं bjp के, मोर और लेस आधा से ज़्यादा आधा से ज़्यादा एमपीयों का खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी चल रहा है, काम नहीं किया। चार चार पैरामीटर्स को सेंट्रल bjp लीडरशिप ने रख के ये सर्वे करवाया था।
निश्चित रूप से पिछले बार जैसा सिचुएशन नहीं रहेगा, congress कड़ी टक्कर देगी, क्योंकि congress के जो कार्यकर्ता हैं, मतदाता हैं, उनको साफ है कि उनको congress को वोट देना है। पिछली बार वो अपनी अपनी पार्टियों को हराने के लिए गुस्से में वोट कर रहे थे, इस बार उनके सामने चीज़ें स्पष्ट हैं, तो bjp को यहाँ टक्कर मिलेगी।
वो पाँच से छः सीट congress को मिलनी चाहिए, मिलेंगी लगता है मेरे को, और करीब 18 से 20 सीट जो है वो bjp को जाएंगी।
हेलो नमस्कार, News Tak के स्पेशल लोकसभा एडिशन के लिए आपको स्वागत है। अब की बार 400 पार का नारा लगाया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उसको अचीव करने के लिए दक्षिण भारत में एनडीए और bjp को जबरदस्त परफॉर्म करना चाहिए। पिछले बार bjp ने 28 सीट में 25 सीट जीता था और इस बार उनको कैसे फायदा और कौन सा नुकसान हो सकता है। दूसरी ओर congress जो कर्नाटका में हफ्ते में है, वो भी चाहते हैं कि कर्नाटका में इस बार अच्छा परफॉर्मेंस होगा। गारंटी के गारंटी के ऊपर उनका उम्मीद है कि Loksabha Election में इसका इंपैक्ट ज्यादा होगा और इसके वजह से ज्यादा नंबर आ सकता है। bjp और congress को क्या नुकसान होगा, क्या फायदा होगा आने वाले Loksabha Election में, इसके बारे में चर्चा करने के लिए हमारा साथ जुड़े हुए हैं सीनियर जर्नलिस्ट विजय ग्रोवर जी, राजीव मिश्रा जी और हेमंत जी। शुक्रिया News Tak के साथ आप जुड़ने के लिए। पहला क्वेश्चन विजय ग्रोवर जी के साथ है, जो Loksabha Election होने वाला है, इसके उसके फायदा और नुकसान के बारे में बात करने के लिए bjp का क्या फायदा हो सकता है और नुकसान क्या हो सकता है कर्नाटका में?
सगाई, थैंक यू। और सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि अगर कर्नाटक की बात की जाए तो इस बार जो लड़ाई है वो गारंटी की लड़ाई है। हमने देखा था पिछले साल जिस तरह से congress सत्ता में आई थी वो पांच गारंटी के ऊपर आई थी और उसी का फॉर्मूला उन्होंने तेलंगाना में भी कॉपी किया और तेलंगाना में भी सरकार बनाई। हमने देखा कि पिछले दो तीन महीने में प्रधानमंत्री मोदी का जो कैंपेन रहा है वह मोदी की गारंटी के नाम से है। तो अब जनता किसकी गारंटी स्वीकार करती है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि कर्नाटक सरकार साफ तौर से ये कहती आ रही है कि जिस तरह की पांच गारंटी उन्होंने दी थी वह उसी को आगे ले जाना चाहेगी।
केंद्र में भी। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी जो चैलेंज है वो ये है कि क्या मोदी की गारंटी चलेगी या जो कर्नाटक सरकार की गारंटी है वो चलेगी।
राजीव जी, आपके आपके आप पूछना है तो congress का क्या फायदा हो सकता है, क्या नुकसान हो सकता है? क्योंकि congress अभी कर्नाटका में पावर में आई है और बहुत ज्यादा प्रॉमिस है जो कहते हैं गारंटीज उन लोगों ने फुलफिल किया है, इसका इंपैक्ट हो सकता है Loksabha Election में?
देखिए, इस बार के चुनाव में जो मुद्दे हैं वो बिल्कुल नए मुद्दे आए हैं सामने, और कर्नाटक का जो एक वोटिंग पैटर्न हमने लोकसभा में अभी तक देखा है वो लोकल इशू पर जब विधानसभा के चुनाव होते हैं तो लोकल इशू पर मतदान होता है, और जब लोकसभा के चुनाव होते हैं तो वो नेशनल इशू पर यहाँ के मतदाता हमेशा वोट करते आए हैं। और इसके एग्जाम्पल 1984, 1985 में मिलते हैं, 2014 में मिलते हैं। 2013 का जो विधानसभा चुनाव था उसमें bjp बहुत बुरी तरह हारी थी, लेकिन जब 2014 का इलेक्शन हुआ तो bjp को बड़े पैमाने पर जीत जीत मिली और congress 9 सीटों पर सिमट के रह गई लोकसभा चुनाव में। और जो 2014 का congress का परफॉर्मेंस था वो पिछले 20 साल का बेस्ट परफॉर्मेंस था। 2004 से अगर 2024 तक हम आए तो congress कभी यहाँ 9 से ज़्यादा सीट जीती ही नहीं और bjp 16 से कम सीटें हारी जीती ही नहीं। bjp का परफॉर्मेंस हमेशा 60 परसेंट से ज़्यादा रहा है। तो जब आप 2040 24 में जाते हैं, पिछले विधानसभा चुनाव में निश्चित रूप से congress सत्ता में आई है, लेकिन जब लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं तो फिर एक बार नरेंद्र मोदी का चेहरा, नरेंद्र को बड़ा फैक्टर रहेगा, राम मंदिर का एक इशू रहेगा ही रहेगा, और bjp का जो अपना एक जो राष्ट्रीय एजेंडा है उसको लेकर के आएगी। congress का जहाँ तक सवाल है, लोकल इशू पर चुनाव लड़ना चाहेगी और जो केंद्रीय आवंटन को लेकर के एक मामला उठा है, करों की हिस्सेदारी को लेकर के एक मामला उठा है, गारंटी कार्यक्रम सबसे इम्पैक्ट करेंगे। और उसके अलावा जो congress को के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट इशू है वो एक जातिगत जनगणना का जो मुद्दा उठाया है congress ने, देखना है कि ये मुद्दे किस तरह से उसको फ़ायदा पहुंचाते हैं।
सर, अभी इक्वेशंस में बात किया तो राम मंदिर का मुद्दा ज्यादा है क्या गारंटी का पॉपुलैरिटी ज्यादा है कर्नाटका में? सर
मैं राजीव जी जी से सहमत हूँ। जनता समझदार है और मतदाता प्रबुद्ध है प्रबुद्ध है। जिसको किसको कहाँ मतलब कितना देना, कहाँ बिठाना, इसको बहुत अच्छी तरह से जानता है। Assembly elections are different, Lok Sabha elections are different. जनता कहते हैं कि आपने एक राम राम मंदिर के बारे में मुद्दा पूछा आपने, जनता का मन में ये बैठ गए हैं कि राम मंदिर के पक्ष में कौन है, राम मंदिर के विरोध में कौन है। इसका मुद्दा बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है, किसी को भी आवश्यकता नहीं है। जनता के मन में है अभी, वो बैठ गए हैं, वो वो सबकॉन्शियस माइंड में काम कर रहे हैं, कौन है, कौन किसका किसका पक्ष में है करके। तो that is not that is not going to be a major issue now, but it is a underlying factor among the public, number one. Number two, आपने गारंटी के बारे में पूछा आपने। जनत मैंने कहा कि जनता समझदार है, प्रबुद्ध है, मतदाता। जनता कहते हैं कि हाँ, हमको यकीन हुआ हो गया कि congress पार्टी को वोट देना है क्योंकि गारंटी हमको मिलेगा, पांच गारंटियां। और congress पार्टी सत्ता में आए 136 सीट जो भी है, मतलब अभी गारंटी लागू किया उन्होंने, पांच गारंटी पूरे लागू लागू किए उन्होंने, लेकिन वो विधानसभा चुनाव के लिए। वैसे राजीव जी ने कहा कि national Lok Sabha elections are determined by national factors, assembly elections are determined by local factors. Local factor के लिए हमने तो वोट दे दिया congress को, गारंटी के उसमें उसमें लेकर हमने गारंटी वोट दे दिया, लेकिन Loksabha Election के लिए अलग अलग सा मुद्दा होगा। इसलिए जनता सोचते हैं कि Loksabha Election में किसको क्या, क्या करना है, किसको कहाँ बिठाना है। तो आपने वैसे मैं मानता हूँ कि नरेंद्र मोदी जी का जो गारंटी जो है वो लोकसभा चुनाव में काम करने वाला है।
विजय जी, आपको देखा तो आप राज्य इलेक्शन जो असेंबली इलेक्शन हुआ था उसमें मुद्दे पर डिस्कशन जो हो रहा था वो धर्म, जाति, मंदिर, मस्जिद पे ही हो रहा था। आपको लगता है वही रिपीट होगा Loksabha Election में भी? हमने जो स्टेटमेंट सुना था, नलिन कुमार कटील का स्टेट प्रेसिडेंट थे, वो कह रहे थे कि अरे डेवलपमेंट छोड़ दो, हम बात करेंगे लव जिहाद को कैसे भगाना है राज्य से। सो, ऐसा मुद्दा शुरू होगा Loksabha Election में कि डेवलपमेंट की बात होगी?
देखिए, जहाँ तक अगर बात की जाए तो जो कम्युनल एजेंडा है वह कहीं ना कहीं पूरा होता हुआ नजर आ रहा है। और हमने जिस तरह से देखा कि आपने नलिन कटील का जिक्र किया, हमने अनंत कुमार हेगड़े का भी जो बयान था कि 400 चाहिए, हम संविधान बदल देंगे, हम पूरा कॉन्स्टिट्यूशन चेंज कर देंगे, तो वो भी शायद एक कुछ ना कुछ फैक्टर है। हेमंत ने बहुत अच्छा कहा कि जो राम मंदिर का मुद्दा था वो कहीं ना कहीं समाप्त हो गया, क्योंकि जो चाहिए था लोगों को मिल गया है और वो एक चीज़ it's a issue which is dead now at the moment, जो कि कैपिटलाइज नहीं किया जा सकता फर्दर। लेकिन जो अन्य मुद्दे हैं यहाँ पर, खास करके कर्नाटक में अगर मैं बात करूंगा तो उसमें पॉलिटिकल इश्यूज के अलावा जो पॉलिटिकल इस समय पर हालात हैं राजनीतिक दलों के, वो एक बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है। सबसे बड़ा तो हम congress की बात करें तो दो दो congress चल रही है, एक सिद्धरामैया की congress है, एक डी के शिवकुमार की congress है, और दोनों का आपस में कोई कनेक्शन नहीं नजर आता है। वहीं अगर bjp की बात करो तो वहां पर भी आपको दिखते हैं कि दो अलग कैंप है या तीन अलग कैंप है, एक कैंप येदियुरप्पा के साथ है, एक कैंप येदियुरप्पा के खिलाफ है। तो ये चीजें जो हैं कहीं ना कहीं बहुत बड़ा फैक्टर हो सकता है, क्योंकि हमने देखा है कि साबोटाज इंटरनल जो सपोर्ट नहीं मिलता है कैंडिडेट को कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज, वो कहीं ना कहीं इस बार गेम चेंजर हो सकता है दोनों पार्टियों के लिए। और जेडीएस की अगर बात की जाए तो जो कि अभी एक्सटिंक्ट हो चुकी है इस राज्य में, और जो भी सीट्स उनको मिलेगी bjp से वो शायद उस पर लड़ेगी। तो वो जो एक कास्ट का एलिमेंट जो आएगा कि क्या वोकलिगास will feel hurt कि जिस तरह से जेडीएस एक तरह से उसका चैप्टर ही क्लोज कर दिया जा रहा है, क्या वह bjp के साथ जाएंगे या वह congress को डी के शिव कुमार के साथ जाएंगे। तो ये एलिमेंट्स जो होंगे ना इस चुनाव में बहुत क्रूशियल फैक्टर होने वाला है, क्योंकि जैसे राजीव ने कहा कि कास्ट सेंसस या जनगणना की जो रिपोर्ट आई थी, क्या इसमें जो डोमिनेंट कास्ट हैं, चाहे वह वोकलिगास है या लिंगायत्स हैं, क्या वह अपना एक पावर शो ऑफ स्ट्रेंथ दिखाएंगे? क्योंकि देश के मुद्दे लगभग सॉर्टेड हैं, नंबर्स की अगर बात की जाए तो कुछ ज़्यादा चेंज नहीं होगा, लेकिन एक जो कास्ट असर्शन की बात आती है वो इस बार शायद एक बहुत बड़ा फैक्टर होगा कर्नाटक में, क्योंकि हर जाति जो है वह ये दिखाना चाहेगी कि हम अभी भी कंसोलिडेटेड हैं, हम साथ में।
सर, अभी रीजन के वाइज बात किया तो पिछले बार bjp का परफॉर्मेंस जो वोक्कलिगा रीजन होगा वो उतना अच्छा नहीं था असेंबली इलेक्शंस के बारे में बात किया तो, मगर Loksabha Election में बात बारे में बात किया तो हाँ, ओल्ड मैसूर रीजन पे जहाँ पे मंड्या के बारे में बात करो, हासन के बारे में बात करो और रूरल बैंगलोर, मैसूर bjp के साथ है, मगर इस बार bjp का इनरोड्स होगा इधर से।
देखिए, पिछली बार का जब आप पिछले लोकसभा चुनाव की आप बात करते हैं तो पिछला जो सियासी समीकरण था वो जेडीएस congress के साथ था, और जब दोनों पार्टियों का गठबंधन हुआ, ये दोनों पार्टियां साउथ कर्नाटक में जो मैसूर, मंड्या, कोलार, चामराजनगर और तुमकुर की बात आप करते हैं, यहाँ दोनों पार्टियां डोमिनेंट है, congress और जेडीएस। लेकिन चूंकि उनका गठबंधन हुआ तो ये कार्यकर्ताओं को पसंद नहीं आया और इस नाकामी का फ़ायदा bjp को मिला बड़े पैमाने पर। इस बार सियासी समीकरण अलग है। इस बार जो सियासी समीकरण है वो जेडीएस जो है वो bjp के साथ है और इसका एडवांटेज मिल सकता है bjp को। मेरा मानना है कि जब bjp का किसी रीजनल पार्टी से गठबंधन होता है तो उसका वोट फ्लो bjp की ओर सहज होता है। ये देश में भी ये चीज़ें सामने आई हैं। तो इस हिसाब से देखना पड़ेगा कि मंड्या में, मैसूर, चामराजनगर जो दक्षिण कर्नाटक के जो क्षेत्र हैं वहाँ पे किस तरह की सिचुएशन रहता है। निश्चित रूप से पिछले बार जैसा सिचुएशन नहीं रहेगा, congress कड़ी टक्कर देगी, क्योंकि congress के जो कार्यकर्ता हैं, मतदाता हैं, उनको साफ है कि उनको congress को वोट देना है। पिछली बार वो अपनी अपनी पार्टियों को हराने के लिए गुस्से में वोट कर रहे थे, इस बार उनके सामने चीज़ें स्पष्ट हैं, तो bjp को यहाँ टक्कर मिलेगी।
और जहाँ तक आप नॉर्थ Karnataka की बात करें, जब उस साइड में जाएं तो वहाँ पर bjp डोमिनेंट फोर्स रहा है 2004 के बाद से ही अभी तक देखें उसका हमेशा डोमिनेट करता रहा है और बहुत ऐसा कुछ बदलाव नज़र नहीं आ रहा है, ऐसे कोई स्पार्क नज़र नहीं आ रहा है कि congress उस सिचुएशन को इस बार चेंज कर देगी। अभी तक आगे के क्या होगा देखना पड़ेगा।
सर, इन्होंने कहा कि congress टक्कर देगा बहुत जगह पे, जैसे उन्होंने रीजन वाइज भी बताया था। आपको क्या लगता है bjp कैसे टक्कर देगा congress को उनके रीजन में, बेंगलुरु रूरल में, मंड्या रीजन हो, ओल्ड मैसूर रीजन हो, जहां पे जेडीएस भी मजबूत है, वहां पे bjp का इम्पैक्ट कैसे हो, कैसा है? और इस बार congress का congress का सर्वे भी बता रहा है कि सेंट्रल Karnataka, जो हैदराबाद Karnataka रीजन है, वहां पे भी उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, कि इतना खराब था 2019 में उतना खराब इस बार नहीं होगा करके बोल सकता। bjp कैसे टक्कर देगा उस जगह पे?
ये जनसंघ के समय में मैं देखते आ रहा हूँ कि वोक्कलिगा क्षेत्र में जनसंघ से लेकर आज तक भारतीय जनता पार्टी का मतलब पकड़ बहुत कम है, वो तो कमज़ोर है। Traditionally it is weak. North Karnataka में जहाँ पर वो लिंगायत का फैक्टर है वहाँ bjp मजबूत मजबूत है। आपने कहा, ठीक कहा आपने कि सेंट्रल Karnataka में, सेंट्रल Karnataka का फैक्टर अलग है, South Karnataka is dominate by Vokkaligas, North Karnataka तो पूरा पकड़ लिंगायत का है। सेंट्रल Karnataka में backward classes, schedule caste और शेड्यूल ट्राइब, ये तीनों जात का है, उसमें भी bjp का पकड़ थोड़ा कम था। लेकिन लोकसभा चुनाव में, लोकसभा चुनाव में चित्रदुर्गा भी, चित्रदुर्गा भी जीत गए, कोलार भी जीत गए। इसका मतलब है it is only because of national factors, Modi factor for the past ten years. 2019 में congress और जेडीएस की गठबंधन गठबंधन की सरकार थी और उनका उन, दो, उन, दो, उन दोनों के बीच में इलेक्टोरल अलायंस था। कितना तक चला वो तो अलग बात है। इस बार भारतीय जनता पार्टी और जेडीएस का गठबंधन चल रहा है और कहाँ तक, जहाँ तक ये वोक्कलिगा का वोट सवाल है, BJP is totally depending dependent on JDS for transfer of Vokkaliga votes. कितना तक हो सकता है, कितना तक मतलब आ सकता है तो देखना पड़ेगा, लेकिन तो थोड़ा बहुत तो फायदा होने होने वाला है। As Rajiv ji rightly said, हमेशा जो रीजनल पार्टी जब नेशनल पार्टी का साथ गठबंधन होता है, रीजनल पार्टी का जो वोट्स हैं तो थोड़ा बहुत नेशनल पार्टी को फायदा मिलता है। This is number two. Number three, इस बार इस बार मुझे लगता है कि जाति, रीजन, रिलीजन, इसको सबके ऊपर उठकर सिर्फ एक ही मुद्दे पर वो जनता मतदान करेंगे तो नेशनल इशू पे।
I am not referring to Ram Mandir, नहीं, क्योंकि देखिए 10 साल में आर्थिक प्रगति क्या हुई है। आर्थिक प्रगति और आर्थिक विकास के लिए क्या चाहिए? The prerequisite is political stability.
उसी पे होगा डिस्कशन। Loksabha Election में कम्युनल इशू नहीं होगा सर?
बहुत मुश्किल है। मुझे लगता है कि हाँ, सीए का आज मतलब कल, कल आए हैं, सीए कल गेजेट, गेजेट हुआ है, तो अब देखना पड़ता है कि congress कैसे उस, उसके बारे में बात करेंगे, उसका मुद्दा कैसे उठाएंगे, bjp कैसे करेंगे।
सीए का इम्पैक्ट भी नहीं होगा।
लेकिन इतना कह सकता हूँ मैं कि congress को it is in a predicament. अगर सीए के पक्ष में बोलें तो मुसलमान वोट नहीं देंगे, अगर सीए के खिलाफ बोलें तो हिंदू वोट नहीं देंगे। तो अब क्या करना, क्या करना? इसलिए मतलब कुछ, कुछ बयान नहीं आया अभी तक, congress पार्टी का कुछ बयान नहीं आया, तो इधर उधर कुछ आए हैं। तो it is in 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 a way ये अमित शाह नरेंद्र मोदी का एक मास्टर स्ट्रोक है, सीए को अभी ला, ला, लागू करना। 2019 में उसका पारित हो गया था, आज तक क्या किया, मतलब पाँच ना कुछ नहीं किया हमें, हमें राइट। हाँ, तो अभी चुनाव डिक्लेयर होने में एक हफ्ते पाँच दिन एक हफ्ते, एक हफ्ते बाकी है, अभी गेजेट कर दिया। अब देखो स्टैंड ले लो, अभी सीए के खिलाफ ले लो या सीए के पक्ष में ले लो, अब देखेंगे कौन क्या लेंगे। This is a master stroke. इसलिए last, last, last point, last point, इसलिए मुझे लगता है कि मोर देन राम मंदिर, राम मंदिर तो सबकॉन्शियस माइंड में है, लेकिन CAA is going to become a, a cutting edge in the election campaign.
देखिए, मेरा एक ही पॉइंट है कि जो आप जाति धर्म की बात कर रहे हैं, तो ये जो तटीय कर्नाटक का इलाका है, उडुपी, मंगलोर और चिकमगलूर कोस्टल जो भी है, वहाँ पर हमेशा इसका इम्पैक्ट रहा है। और सीए आने के बाद वो फर्दर जो bjp का होल्ड है वो थोड़ा स्ट्रांग होगा। लेकिन जो कंसोलिडेशन था धर्म आधार पे या जाति आधार पे, वो पिछले विधानसभा चुनाव में हुआ और जेडीएस के bjp में जाने के बाद ये फर्दर और होगा। और आप ये कह सकते हैं कि अल्पसंख्यक का जो वोट है वो एक तरह से फर्दर congress के पक्ष में कंसोलिडेट हुआ है, क्योंकि जेडीएस पर जिस तरह से congress ने एक अटैक किया है कि अब आप जेडीएस जो आप कहते हैं जनता दल सेकुलर, आप सेकुलर नहीं रहे, और कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट रहेगा। तो जो कंसोलिडेशन है जो एक अल्पसंख्यकों का, वो कहीं ना कहीं जाएगा congress के फेवर में। और जो हिंदू वोटों का, यहाँ पे हालांकि हिंदू मतदाता से पहले लोग वो कालिगा लिंगायत ज़्यादा हैं, फिर भी वो bjp के फेवर में रहेगा। तो अल्पसंख्यक जो हैं वो निश्चित रूप से मेरा मानना है कि वो congress के फेवर में जाएंगे।
सर, अभी वीआईपी सीट्स के बारे में बात किया तो जो मुद्दा है अभी चिकमंगलूर उडुपी कॉन्स्टिट्यूएंसी के ऊपर है, हमारा एमओएस एग्रीकल्चर मिनिस्टर शोभा करंदलाजे के ऊपर है, जहां पे उनके ऊपर नेगेटिव कैंपेन शुरू हो चुका है। सर, इससे कुछ दबाव होगा, कुछ कैंडिडेचर बदल सकते हैं, क्या हो सकता है
सगाई मैंने पहले भी कहा था कि जो फैक्शनलिज्म है पार्टी में वो एक बहुत बड़ा मुद्दा होने वाला है। आपने शोभा करंदलाजे का नाम लिया तो शोभा करंदलाजे के खिलाफ अगर कैंपेन कर रहे हैं तो जो भी उनके खिलाफ जो प्रचार हो रहा है वो उनकी पार्टी के भीतर से हो रहा है। और जो एक दो नाम जिसमें आए, जिसमें तेजस्वी सूर्या का एक कज़न का नाम भी आया, तो वो जो है वो इंटरनल फाइट्स, मैंने आपको जिस तरह से पहले भी बोला था, भले ही बेंगलोर साउथ के तेजस्वी सूर्या का नाम आप ले लो, वो भी एक वीआईपी सीट मानी जाती है because of its prominence. Anant Kumar उसको रिप्रेजेंट करते थे, तो वहां पर भी जिस तरह की एक एंटी इनकम्बेंसी की वेव बन रही है वो पार्टी के अंदर से बन रही है। तो ये चैलेंज जो है ये रहने वाला है। और वीआईपी सीट्स पर इस बार खास करके एक बहुत बड़ी नज़र बनानी होगी, क्योंकि इतनी इनफाइटिंग हमने पहले कभी नहीं देखी थी दोनों दलों में। इस बार दोनों दलों में इतनी इनफाइटिंग है कि कोई गारंटी नहीं दे सकता कि क्या उसको पूरे कार्यकर्ताओं का सपोर्ट मिलेगा, या अगर सात असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज में एमएलएज हैं तो क्या वह पूरी तरह से सपोर्ट करेंगे, शायद ये कहना मुश्किल है। बेंगलुरु सेंट्रल की अगर बात कर लो, मैं bjp की नहीं बात कर रहा, तो वहाँ पर जैसे कि केजे जॉर्ज के चुनाव लड़ने की बात हो रही थी, तो वहाँ पर जिस तरह से congress के एमएलए खुद उनके खिलाफ अभी से ही कैंपेन करना शुरू कर दिए, तो ये एक काफ़ी बड़ी समस्या है, क्योंकि जो ग्राउंड रियलिटी है वो एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। 2014 अलग था, 2019 अलग था, वहाँ पे एक मोदी का वेव था। मैं तब भी कहूँगा कि उस समय पे भी मैंने आर्टिकल लिखा था, तो मैंने ये कहा था कि 2014 में अगर इतनी सीटें bjp को मिली हैं, वो सिर्फ मोदी के नाम पर नहीं मिली थी, वो बी एस येदियुरप्पा की मेहनत से मिली थी। और इस बार भी मैं कहूँगा कि असेंबली सीट से कुछ समय पहले ही जिस तरह से मनाया गया था येदियुरप्पा को, अगर ये पहले हो जाता तो शायद वह पूरे जोश से काम करते। इस बार शायद जिस तरह से विजेंद्रा और येदियुरप्पा काम कर रहे हैं, तो वो लिंगायत वोट को एक बार फिर congress से हटा के कुछ हद तक वापस यहाँ पर लाएंगे। तो वीआईपी सीट्स में कड़ी टक्कर होगी, और कड़ी टक्कर दूसरी पार्टी से नहीं होगी, इंटरनल मैनेजमेंट में होगी।
सर? आपने बी एस येदियुरप्पा का नाम, नाम, नाम लिया था, राजीव जी से उसी के बारे में बात करो। दूसरा वीआईपी सीट है शिवमोगा, जहां पे शिवराज कुमार, एक्टर शिवराज कुमार का वाइफ गीता शिवराज कुमार वहां से कंटेस्ट कर रही है। वो पूर्व मुख्यमंत्री बंगारप्पा का बेटी भी है, और आपको लगता है वहां पे भी bjp और congress का बहुत अच्छा टक्कर होगा कि जो बैस्टियन है वो bjp का बैस्टियन ही है शिवमोगा, कुछ फाइट देंगे क्या? ये केक वॉक हो जाएगा राघवेंद्र के लिए वहां पे?
देखिए, कुछ भाजपा के कुछ सांसदों के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी की बात कही जा रही है, जैसे शोभा करंदलाजे का नाम आया और उनके खिलाफ कुछ कैंपेन भी चले, राघवेंद्र का भी नाम आया है उसमें कि उनके खिलाफ भी कुछ एंटी इनकम्बेंसी है, पिछले दस सालों से वो भी आ, सांसद हैं, शिवमोगा का रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं।
और जानबूझ करके इस बार congress ने गीता शिवराज कुमार को एक मजबूत कैंडिडेट के रूप में वहाँ पे उतारा है। तो मुझे लगता है कि फाइट होगी इस बार, निश्चित रूप से फाइट होगी। आप विजयेंद्र जो पिछली बार विधानसभा चुनाव लड़े, पहला उनका इलेक्शन था, लेकिन जो मार्जिन से उनको जीतने की उम्मीद की जा रही थी उस वो मार्जिन वो हासिल नहीं कर पाए, बहुत दस हज़ार से कुछ ज़्यादा वोट से ही जीत पाए। इसका कहने का मतलब कि कुछ वहाँ पे असंतोष है और कहीं ना कहीं उसको congress भुनाने की कोशिश कर रही है। मुकाबला दिलचस्प होगा।
आपको लगता है शायद ईश्वरप्पा बेटा कांतेश को टिकट नहीं मिला तो शायद ईश्वरप्पा येडियूरप्पा के फैमिली विरुद्ध काम करेंगे वहां पे शिवमोगा में, आपको लगता है?
देखिए, ईश्वरप्पा का, का जब पिछली बार जब टिकट चुनाव मैदान से बाहर हुए थे तो वो बहुत खुश नज़र नहीं आए और उनके कुछ ऐसे बयान भी आए जिससे वो लगा कि वो मतलब कि दिल से जो भाजपा कह रही है कि वो अपने खुद हट गए, वैसा कुछ था नहीं। और कहीं ना कहीं उसी समय उनका प्रयास था कांतेश को विधानसभा चुनाव में टिकट दिलवाने का, वो नहीं हुआ। अगर इस बार भी उसमें उनको सफलता नहीं मिलती है तो निश्चित रूप से एक सेटबैक होगा और देखना पड़ेगा कि फिर ईश्वरप्पा का रुख क्या होता है। अगर ईश्वरप्पा नाराज़ होते हैं तो bjp के लिए चैलेंज बढ़ेगा शिवमोगा में।
आपके साथ दो सीट के बारे में बात करना चाहता हूँ, एक है हुबली धारवाड़ और दूसरा है हमारा साउथ बेंगलुरु। हुबली धारवाड़ है हमारा यूनियन मिनिस्टर प्रहलाद जोशी और साउथ बेंगलुरु में तेजस्वी सूर्या। इनके ऊपर कैसा असर है सर? यहाँ पे कुछ एंटी इनकम्बेंसी है क्योंकि दोनों बैस्टियन है, वो जो ही कोई bjp वर्कर भी वहां पे इलेक्शन में कंटेस्ट किया तो वो जीत जाएंगे करके बहुत लोग बोलते हैं। इस बार वैसा ही है और कुछ बदल चुका है दस साल में?
बहुत बदल चुके हैं। ईश्वरप्पा बाहर जाने से, जाने के बाद और वापस आने के बाद बहुत बदल चुके हैं। पहली बार ईश्वरप्पा ने मतलब जाने ना जाने नहीं देना था पार्टी से बाहर। Eshwarappa is a very senior man, Jansangh के समय से काम काम कर रहे हो, कुछ ना कुछ तो करके मनाना था, नहीं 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 किया, वो चले गया होगा और फिर कुछ ना कुछ तो करके वापस लेके आए। लेकिन वो कहाँ तक वो एग्रीमेंट करेगा, काम करेगा, काम नहीं करेगा, जहाँ तक मतलब वो ये सवाल है। प्रहलाद जोशी के लिए he is always on tenter hooks now, पहले जैसे नहीं था। तीन बार जीत चुके हैं प्रहलाद जोशी, 14, 19 और अब देखना अभी। तो ये Jagadish Shettar factor is a very crucial one in Hubli Dharwad. Bangalore south के बारे में हमने पूछा है ना, बेंगलुरु साउथ के बारे में। Bangalore south BJP is winning from 1991। The last time Congress won was 1989 R Gundu Rao. उसके बाद 1991 में वेंकटगिरी गौड़ा, 1996 से लेकर 14 तक अनंत कुमार, 14 से उन्नीस से ये Tejasvi Surya is sitting MP now. कहीं ना कहीं एक खबर आया कि इस इस बार कुछ टिकट नहीं देंगे। Foreign affairs minister S Jaishankar को
तो उनका भी नाम चल रहा था, निर्मला सीतारामन जी का भी नाम चल रहा था साउथ में टिकट का फ्रंट रनर है करके।
निर्मला सीतारमन जी का नाम आया, बाद में बाद में बाद में पता चला कि she is going to Kanyakumari करके, पता नहीं अब देखना है। लेकिन अब आज तीन दिन, दो दिन, दो तीन दिन दिन पहले जयशंकर भी क्लियर कर दिया कि I am not interested in electoral politics. इसका मतलब है तेजस्वी सूर्य को देंगे, मुझे पता नहीं है अब तो किसका नाम आएगा पता नहीं है। मैसूर महाराजा यदुवीर यदुवीर का नाम भी आया है। जैसे राजीव जी ने कहा, बहुत सारे 25 25 एमपियाँ हैं bjp के हैं, मोर और लेस आधा से ज़्यादा आधा से ज़्यादा एमपीओ का खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी चल रहा है, काम नहीं किया। चार चार पैरामीटर्स को सेंट्रल bjp लीडरशिप ने रख के ये सर्वे करवाया था। नंबर वन, एंटी इनकम्बेंसी है क्या? अगर एंटी इनकम्बेंसी है तो इंडिविजुअल इंडिविजुअल के खिलाफ है या पार्टी के खिलाफ है? नंबर वन। नंबर टू, कार्यकर्ताओं का साथ उनका संबंध क्या है, लेना देना क्या है, मतलब संबंध क्या है। नंबर थ्री, लोकसभा में उनका एक्टिविटी कैसे रहा, लोकसभा में कुछ प्रश्न पूछा है क्या, कुछ मुद्दा उठाया है क्या। नंबर फोर, पार्टी का साथ उनका संबंध कैसा है। ये चार पैरामीटर्स के क्राइटेरिया में एक उन्होंने सर्वे करवाया। मेरे मेरा मेरा अनुमान है, मेरा जानकारी है कि 18 से 19 एमपी तक एमपी का ये चारों में फेल हो गए हैं। अब एक तरीका है एंटी इनकम्बेंसी को बीट करने के लिए, कैंडिडेट को बदल दो। गुजरात में उन्होंने 60 कॉन्स्टिट्यूंसीज में कैंडिडेट बदल दिया लास्ट मिनट में, तो जीत कर जीत कर गए। अब ऐसा करेंगे क्या, ऐसा ऐसा रिस्क ले सकते हैं क्या bjp सेंट्रल लीडरशिप ने? अब देखना पड़ता है। तो तेजस्वी सूर्या का आपने नाम जिक्र किया कि उनका तो फर्स्ट टाइम एमपी है वो, अब देखना है उसको टिकट मिलेंगे नहीं मिलेंगे, अगर उसको नहीं मिलना है तो किसको लेके आएंगे वो देखना पड़ता है।
मेरा आखिरी क्वेश्चन है तीनों के लिए सर, एक के बाद एक। आ, आप आपके हिसाब से को, कौन कितना सीट जीतेगा और कौन सा मुद्दे पे जीतेगा?
देखिए, अगर bjp की बात की जाए तो bjp मेरे को लगता है कि इस बार 20, 18 से 20 तक रहेगी। और मेन मुद्दा जो होगा, जैसे कि हेमंत ने भी कहा है कि 18 सांसदों के खिलाफ तो एंटी इनकम्बेंसी है, तो अगर एक ही नाम है जो उन bjp को जीत दिला सकता है तो वह नरेंद्र मोदी है, और शायद उनके करिश्मा पे ही वह परफॉर्मेंस कर सकती है। congress के लिए इस समय जो मौजूदा हालात है उसमें एक एलिमेंट जो काम कर सकता है, जो कि उनको पहले के मुकाबले बेटर परफॉर्मेंस दे सकता है 5-6 सीट का, वो होगा इस सरकार की परफॉर्मेंस और जिस तरह से इन्होंने गारंटीज़ को इम्प्लीमेंट किया और जिस तरह से आ, कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि इनको एक मौका कुछ सांसदों को देना चाहिए, तो शायद वो 5 से 6 सीट congress को मिलनी चाहिए, मिलेंगी लगता है मेरे को, और करीब 18 से 20 सीट जो है वो bjp को जाएंगी।
आपके मुताबिक?
देखिए, bjp के जो प्लस पॉइंट मुझे नज़र आते हैं, मोदी चेहरा फिर एक बार इम्पोर्ट एक बड़ा फैक्टर है और रहेगा। दूसरा जो इम्पोर्टेंट चीज़ रहेगा वो राम मंदिर के बाद से एक जो हवा बदली है वो रहेगा। जो bjp का नेगेटिव फैक्टर है वो है बड़े पैमाने पे सिटिंग एमपी के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी। congress का जो पॉजिटिव पॉइंट है, गारंटी कार्यक्रम है और अल्पसंख्यक मतों का congress के फेवर में कंसोलिडेशन है। congress के लिए जो नेगेटिव पॉइंट है, नेशनल चेहरा नहीं होना और राष्ट्र जो कर्नाटक के मतदाता हैं वो हमेशा नेशनल इशू पर लोकसभा में मतदान करते हैं। इस लिहाज से मुझे लगता है कि congress जो पिछले 20 साल में जो अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दी है, 14 में नौ नौ सीटें जो हासिल की थी, उसको पार करना उसके लिए बहुत चुनौतीपूर्ण होगा। bjp में जैसा कि विजय सर ने कहा 20 के आसपास और congress सिंगल डिजिट।
आपके मुताबिक congress का मुद्दा क्या होगा और congress कितना जीत सकती है और bjp का कितना होगा?
देखिए सगाई जी, मुझे लगता है अगर आज चुनाव होता है या कल सुबह चुनाव होता है तो मुझे लगता है कि bjp में win about between 19 and 22 seats, मेरा अनुमान है, मेरा एक एनालिसिस है। अब आने वाले दिनों में क्या है, कैसे हो सकता है, मुझे पता नहीं है। नंबर वन। नंबर टू, congress के लिए मुद्दा मतलब यही है, गारंटी। पांच गारंटी हमने अनाउंस किया था, पांच गारंटी हमने लागू कर दिया, हमको वोट दो। लेकिन जैसा मैंने पहले कहा, आपने आपने पांच गारंटी तो लागू कर दिया, हम आपको वोट दे दिए हैं, वो विधानसभा के लिए हो गया, अब लोकसभा के लिए देखेंगे बाद में, ऐसा एक। और bjp के लिए मुद्दा वही है, नरेंद्र मोदी, आर्थिक आर्थिक प्रगति, आर्थिक विकास और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, ये तो तीनों हमने किए हैं, दस साल से किए हैं। और एक बार फिर फिर और एक बार मुझे हमको मौका दे दो, यही है bjp का मुद्दा है।
थैंक यू सो मच वरिष्ठ पत्रकारों का इंसाइट्स देने के लिए और लोगों को आपका इंसाइट्स पहुंचाने के लिए News Tak के साथ जुड़े हुए हैं। थैंक यू सो मच. राजनीति में कुछ भी हो सकता है, जैसे आ, आ, हेमंत जी ने कहा था कि कुछ भी हो सकता है। आज इलेक्शन हुआ तो शायद bjp को एडवांटेज है, मगर आने वाले दिन में कैसा रहेगा। और आज तक और इंडिया टुडे के mood of the nation survey के अनुसार भी हमने दिखाया कि अभी इलेक्शन हुआ तो शायद bjp को एडवांटेज हो सकता है। कैसा हवा बदल सकता है, गारंटीज का इंपैक्ट होगा, क्या राम मंदिर का इंपैक्ट होगा कर्नाटका में, आने वाले दिन में पता चलेगा। कैमरामैन शिवमूर्ति और मधु के साथ सगाई राज, News Tak, बेंगलुरु।